मन्जिलें उन्ही को मिलती हैं, जिनके सपनों में जान होती है, सिर्फ पंखों से कुछ नहीं होता दोस्तों, होसलों से उड़ान होती है पैरा एसेफ को भारतिय सेना के सबसे अच्छे कमांडोस में गिना जाता है, एसेफ का मतलब है स्पेशल फोर्सेज और पैरा शब्द इसलिए लगाये जाता है, क्योंकि ये कमांडोस इंडियन आर्मी की पैराशूट रेजिमेंट से जुड़े होते हैं पैरा एसेफ के नौ बटैलियन्स हैं, जिसमें करीब पांच से छे हजार कमांडोस होते हैं, इन सभी को इंडियन आर्मी के बारा लाख से भी जादा सोल्जर्स में से चुना जाता है पैरा एसेफ इंडिया के ही नहीं, बलकि दुनिया के सबसे बहतरीन कमांडोस में से एक हैं सन 2014 में, इंग्लैंड में दुनिया के 140 देशों के कमांडोस के बीच कॉम्पिटीशन हुआ था, जिसमें पैरा एसेफ ने गोल्ड मेडल जीता था पैरा एसेफ कमांडोस वो शेर हैं, जो दुश्मन के अलाके में घुसकर शिकार करते हैं इनका नाम सुनकर ही खलबली मच जाती है आए इनकी चालाकी और बहदुरी के कुछ सबूत देखते हैं अगस 2020 में पैरा कमांडोस ने स्पेशल फ्रंटियर फोर्स के साथ मिलकर एक उपरेशन चलाया जिससे उन्होंने रात और रात पैंगोंग सो जील के किनारे पर मौजूद कई चोटियों जैसे ब्लैक टॉप और हेलमिट पर कबजा कर लिया इस उपरेशन के बाद अचानक पूरा पलड़ा भारत की और जोग गया और चीन सिर्फ देखता ही रह गया 2016 में पैरा सेफ ने पाकिस्तान में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक की स्पेशल फोर्स की कई टीमें पाकिस्तान बॉर्डर में दो से तीन किलोमीटर अंदर तक पैदल गई और उन्होंने चालिस से पचास आतंगवादियों को मार गिराया पैरा का सिर्फ एक कमांडो घाहल हुआ क्योंकि उसने गलती से एक लैंड माइन पर पैर रख दिया था सन 2000 में पैरायसफ के सिर्फ 90 कमांडो जने एफरीका के सिरा लियोन नाम के देश में एक रेस्क्यू उपरेशन चलाया उन्होंने वहां की विद्रोही सेना RUF के 2000-4000 सेनिकों को सरंडर के लिए मजबूर किया और गुर्खा रैफिल्स के 223 जवानों को छुडाया जो करीब डाई महीनों से बंदी थे सन 1988 में मालदीव्स के राष्ट्रपती और उनके सिक्यूरिटी गार्ट्स को कुछ आतंगवादियों ने बंदी बना लिया था पैरा-SF की कई टीमें वहाँ गई और उन्होंने बेहत साफधानी से काम करते हुए राष्ट्रपती उनके साथियों और सिक्यूरिटी गार्ट्स को छुडाया इसे पैरा-SF के इतिहास के सबसे मुश्किल और काम्याब ओपरेशन्स में गिना जाता है अब जानते हैं कि इंडियन आर्मी के लाखो सिपाहियों में से पैरा-SF के कमांडोज कैसे चुने जाते हैं पैरा-SF का सिलेक्शन पीरियड तीन महीनों का होता है जिस दोरान सभी सोल्जर्स और ओफिसर्स की रैंक खत्म कर दी जाती है तीन महीनों के लिए सभी एक बराबर हो जाते हैं अलग-अलग तरीकों का इस्तमाल करके उनकी शारेरिक मजबूती, अकलमंदी और मांसिक मजबूती को टेस्ट किया जाता है जैसे बिना खाना खाये चार दिन तक रहना, सिर्फ एक लीटर पानी में तीन दिन काटना और बिना सोये साथ दिन तक रहना एक टेस्ट में उनके दोनों हाथ बांध कर उन्हें पानी में डुबोया जाता है उनके छिपे हुए डर को पहचानने के लिए सभी कैंडिडेट्स को करीब 20 किलो गराम वजन लात के 100 किलोमीटर तक दोड़ना भी होता है जो लोग इस तीन महीने की सिलेक्शन प्रोसेस में सभी टेस्ट को पास करते हैं वो पैरा-एस-फ का हिस्सा बनते हैं एक आम आदमी सेलिब्रेट करता है तो मिठाई खाता है, कोल ड्रिंग पीता है या गानों पर नाशता है लेकिन पैरा-एस-फ में सभी सक्सेस्फुल कैंडिडेट्स को एक लाल रंग की ड्रिंग दी जाती है कांच के गलास में सभी को ड्रिंक पीने के बाद गलास का एक टुकडा चबा कर निगलना भी होता है ये ट्रैडीशन का हिस्सा है अजीब है पर सच है खतरनाक है पर सच है पार्ट त्री ट्रेनिंग पैराएसेव कमांडोस की ट्रेनिंग साड़े तीन साल तक की होती है जो दुनिया की सबसे लंबी ट्रेनिंग है ट्रेनिंग में हर दिन की शुरुआत 20 किलो मीटर की दौड के साथ होती है हर हफ़ते सभी कमांडोस को 60-70 किलो वजन लेकर करीब 100 किलो मीटर दोड़ना होता है ये दूरी इतनी है कि एक आम आदमी बाइक से सफर करे तो भी ठक जाएगा लेकिन ये कमांडोस पैदल होकर भी नहीं ठकते ट्रेनिंग में सभी को गोरिला युद, माशल आर्ट, अडवांस वेपन कोर्स, काउंटर टेरिरिजम जैसे कई कोर्स कराये जाते हैं इससे सभी कमांडोस दिमागी तौर पर हर चुनौती के लिए तैयार हो जाते हैं प्रैक्टेस के दौरान असली हतियारों और गोल्यू का इस्तमाल किया जाता है, जिससे कुछ कमांडोस की मौत भी हो जाती है किसी ने सच कहा है कि सोने में भी चमक दव आती है, जब वो अंगारे बरसाती आग से होकर गुजरे हमें भनक भी नहीं लगती, पर पैराएसेफ की कमांडो नैशनल सेक्योरिटी से जुड़े हुए अलग-अलग कामों को अंजाम देते रहते हैं उनके प्रमुक कामों की ओर देखते हैं दुश्मन सेना के बारे में सीक्रिट इन्फॉर्मेशन इकठी करना बिना लड़ाई किये और बिना पकड में आए, चुपचाब दुश्मन सेना की सीमा में घुसना और वहां जाकर रिमोट सेंसर लगाना या गुरिल्ला युद करना आतंगवाद और गुसपैट को रोकने के लिए डारेक्ट ओपरेशन यानि आरपार की लड़ाई लड़ना आतंगवादियों द्वारा बंदी बनाए गए लोगों को छोड़ाने के लिए रेस्क्यू ओपरेशन चलाना इन कामों के अलावा भी पैरा-SF के जवान कई मिशन्स को अनजाम देते हैं पर नैशनल सिक्यूरिटी की वज़ा से उनकी जानकारी सीक्रिट रखी जाती है पैरा कमांडोस को उनके मिशन्स के लिए सरकार दुनिया के सबसे बहतरीन हतियार खरीद कर देती है जैसे गलॉक पिस्टिल, M4A1 कारबाइन, एफेंस कार असॉल्ट राइफिल, बैरेट स्नाइपर राइफिल और B300 शिपॉन रॉकेट लॉंचर इंडियन आर्मी के पैरा-SF के कमांडोस हिंदुस्तान के 140 करोड लोगों को महफूस रखने के लिए अपना काम बेहत खामोशी और बहदुरी से करते हैं उनके जस्पे और देश भक्ती को हमारा सलाम ये पैगाम हवाओ को बताए रखना, होगी रोश्नी जिरागों को जलाए रखना, देकर लहू की जिसकी हिफाज़त शहीदों ने आन उस तिरंगे की हरदम बचाए रखना जैहिंद वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेर जरूर करें और हमारे नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें थैंक यू